हेलो गैज वेलकम टो आवर चैनल और मैं रेखा अगरवाल तो गैज कैसे हैं आप सब आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे तो गैज आज फिर हम बनाने जा रहे हैं एक नई रेस्पी और ये रेस्पी क्या है इसे देखने के लिए आप बने रहे हैं मेरे साथ तो चलते बीडिक तरफ और देखते कि आज हम क्या बनाएंगे क्या है वो नई रेस्पी ओके गाइस तो गैज ये पीच है इसका जूस बनाना सिखाऊंगी ये थोड़े छोटे पीच है तो मैं दो ले रहे हूं वरना एक बड़ा पीच है तो उससे एक पीच से ही मैं दो से तीन किल और मतलब पूराने हो चुके हैं इनसे भी हमारा बहुत अच्छा जूस बन जेगा फ्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है कैसे भी आप ले सकते हैं तो गैज इनको काटकर हम एक मिक्सी के जार में डालेंगे करीब 50 ग्राम पल्प आईए और इसमें थोड़ा सा पानी अरआ ब्लब में पीश करें याथिए को मिक्सी में पीश कर ले आती हूँ पहले जूस पीश लिएया को पीश गया यह था सई की इनको मद और अका बशर्व पल्प बना रहना गाऍा है जाल था एकड़ा ज़ा लेते हैं जाल शल्ली कि पानी पानी जाणे पर बड़ेग कियोंकि। मैं द भराओ नुछे, गरेहाँ, कि अ निकाल लेटे हैं तो आप तैल एसमें डालेंगे इसमें से जूस गिर रहा है इसके किनारे ठोड़े चोड़े हैं आप इसको ओरंज इस है टोड़ा सा अगर आप चाहें तो थोड़ा सा तो Tesा सा जालेंगे ऑ дополн yen इससे हमारे था उस मार्केट वाले जूस में कलर होता है, और अब मैं थोड़ा सा इसको पीकर दिखाते हैं आपको कि इसका टेस्ट कैसा है बहुत ही अच्छा टेस्ट है गाइस और यह देखे गाड़ा भी है ऐसा नहीं है कि बिल्कुल पतला ही जूस बना हमारा आप इसको ठंडा करकर पी सकते हैं वरना आप इसमें थोड़ी सी बरफ भी डाल सकते हैं आइस क्यूब डाल सकते हैं इसमें ठंडा करने के लिए तो गाइस जो समारा बनकर रेड़ी है आप इसको घर पर ट्राई कर लेना अगर आपको वीडियो अच्छा लगता तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कर देना हेलो गाइस वेलकम टो आवर चैनल तो गाइस आज देखिए हम यह जो आड़ू है इसको प्लम क्या बोलते हैं इसको